यूं जमी पर बैठकर क्यों आसमां देखता है, पंखों को खोल जमाना सिर्फ उड़ान देखता है। Hello everyone, once again welcome to Untold Concept, जहां हम पढ़ाते हैं और आप पढ़ते हो बिल्कुल concept wise. I hope you guys are absolutely fine, you guys are doing perfectly well. आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छे से आप लोग अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। I know कि आप सैनिक स्कूल या मिलिट्री स्कूल या RMC या JNV या CHS, जो भी ये तमाम स्कूल्स होते हैं जहाँ की आपको एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू एडमिशन मिलता है, आप उसकी प्रिपरेशन कर रहे हो, राइट। मेन फोकस आपका सैनिक स्कूल या मिलिट्री स्कूल RMC इन पे होगा, तो उसके लिए आपको DAILY CLASSES मिल रही हैं, ठीक है। आपको प्रॉपर नोट्स बनाना है, जैसा मैं आपको नोट्स बनवा रहा हूँ वैसे आपको नोट्स बनवाना है। प्रॉपर अपनी नोटबुक बनाओ और उनको आपको डेली बेसिस पे रिवाइज करना है। कोई भी प्रॉब्लम होती है, I am always available for you guys. बाकी क्लासेस की मेरी गारंटी है, जो मैं आपको करवाऊंगा आपको ईजिली समझ आएगा, ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा, आपको बस फॉलो करना है। और मेन चीज़ क्या है, रिविजन करना है। रिविजन जितना करोगे चीज़ आपको उतनी क्लियर होती जाएंगी। फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप लोग बता सकते हो, I am always available for you guys, क्योंकि हमारा जो ये कनेक्शन है ना, ये दोनों साइड से है, ठीक है। जितना एफर्ट मैं कर रहा हूँ उतना एफर्ट आपको भी करना है और डेफिनेटली आपका जो गोल है वो आपको अचीव हो जाएगा, राइट। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो उसको जरूर सब्सक्राइब कर दो, उससे आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाती है, राइट। और जो भी वीडियोस आती है उसको लाइक आपको जरूर कर लेना है, कमेंट आपको जरूर करना है, पॉजिटिव या नेगेटिव जैसा भी आपको फील होता है, ठीक है। अगर आपको सही लगता है तो लाइक करना है, ठीक है, नहीं लगता है तो डिसलाइक भी कर सकते हो, इसमें कोई इश्यू नहीं है। बट अपना फीडबैक, अपना सजेशन आपको जरूर देना है, क्योंकि मैं बार बार बोलता हूँ कि ये सब आपका है, आपके लिए है, आपसे है, तो चीज़ें आपके अकॉर्डिंग होनी चाहिए। जो आपके लिए बेस्ट हो वो मैं देने का हमेशा ट्राई करता हूँ। बाकी एक प्रॉमिस अपने आप से कर लो कि यार मैं जो ये प्रिपरेशन की जर्नी है बिल्कुल ऑनेस्टली, बिल्कुल ईमानदारी से मैं अपनी मेहनत करूंगा और मस्त तरीके से मैं अपनी प्रिपरेशन करूंगा, सीखूंगा, नई चीज़ें सीखूंगा, जो भी परेशानियां आएंगी उनको मैं फोड़ के आगे निकलूंगा, राइट। तो चलो स्टार्ट करते हैं। मस्त अपनी नोटबुक बनाओ, अपना एक प्रॉपर एक जगह लेकर के बैठ जाओ, अपने कोना पकड़ लो कि यार मैं अपनी क्लास कर रहा हूँ, ठीक है। चलो आज हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलो भाई, तो हम लोगों का जो Ratio and Proportion चल रहा है आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। लास्ट स्टेप पे हम इसके चल रहे हैं जो कि क्वेश्चन वाला स्टेप है, ठीक है। इतने सारे हमने इसमें कॉन्सेप्ट वगैरह करे थे, ठीक है। फिर हमने इसमें जो भी क्वेश्चंस वगैरह हम यहाँ पे लेके चल रहे हैं, I am sure वो आपको क्लियर होते हुए चल रहे होंगे, ठीक है। लास्ट हमने एक क्वेश्चन करा था, अब आपको क्वेश्चन का फंडा क्लियर हो गया होगा कि हाँ सर हमें किस तरीके से क्वेश्चंस को प्रोसीड करना है, वो आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। बाकी इससे पहले तक क्या था कि नॉर्मली हम लोगों के पास छोटे मोटे स्टेटमेंट आ रही थी। अभी तक हमने जो भी चैप्टर करे हैं, मेक श्योर आपके वो चैप्टर अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे।
अब जैसे जैसे हम आगे चलते जा रहे हैं तो हम पे स्टेटमेंट बढ़ती जा रही है, है ना। कई बार कॉम्प्लिकेटेड स्टेटमेंट्स आ जा रही हैं। तो हमारा पहला स्टेप क्या होता है कि सर जो भी स्टेटमेंट है हमने उनको इक्वेशन में कन्वर्ट करना होता है। एक बार इक्वेशन में कन्वर्ट कर लिया फिर दिक्कत नहीं आएगी। ओके, चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम इसमें लेते हुए चल रहे हैं, ठीक है। ध्यान से देखना, ध्यान से समझना, ठीक है। और कोई भी प्रॉब्लम होती है तो बिल्कुल बेझिझक होकर के आप लोग क्वेश्चन को पूछ सकते हो, ठीक है। लास्ट हमने कौन सा क्वेश्चन करा था, ये वाला कर लिया था कि 3 are in the ratio, ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब मैं आपके सामने लिख रहा हूँ, नोट कर लो, ठीक है, नोट कर लो, क्योंकि हम Ratio के क्वेश्चन कर रहे हैं तो हर जगह आपको Ratio मिलेगा। The ratio of copper, एक मेटल होती है, एक चीज होती है कॉपर, जिसे हम तांबा कहते हैं, तांबे के बर्तन होते हैं ना, उसी को यहाँ पे कहा गया है कॉपर। एंड ऐसी एक और मेटल, एक धातु होती है, एक कोई चीज होती है जिसे हम जिंक कहते हैं, ठीक है। आगे पढ़ोगे आप लोग इसको 7, 8, 9 में कि मेटल क्या होती है, ठीक है। Copper and zinc is an alloy. Alloy क्या होता है, जब हम दो चीज़ों को मिलाते हैं, मेटल को मिलाते हैं। कॉपर एक मेटल है, एक धातु है, जिंक भी एक धातु है, जिनसे हम कोई भी चीज़ बना रहे हैं। जब हम दो मेटल को मिक्स कर ले रहे हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, एलॉय कहते हैं, ठीक है। ये हम लोग साइंस में पढ़ोगे आप लोग इसको आगे जब 7th 8 9th में जाओगे वहाँ आप इसको पढ़ोगे साइंस में, ठीक है। Is an alloy, ratio दे रखा है, वो दे रखा है is 3:8, 3:8। आपको फुल स्टॉप के बाद जो स्टेटमेंट दे रखी है, if the weight, weight तो सबको पता है जो उसका बाहर होगा, if the weight of zinc, if the weight of zinc in the alloy, if the weight of zinc in the alloy 128 gram, G for gram, ठीक है। Then find आपको फाइंड करने को बोला गया है, then find weight of copper, then find weight of copper in it. आपको क्या करना है, इस एलॉय में आपको कॉपर का वेट फाइंड करना है, वो आपसे यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है। चलो सबसे पहले तो सब लोग इस क्वेश्चन को समझ लो, इस क्वेश्चन के स्टेटमेंट को पकड़ लो कि क्या इसमें पूछा जा रहा है। अभी कुछ मत करो, सिर्फ स्टेटमेंट को पकड़ने का ध्यान रखो कि क्या बोला जा रहा है। स्टार्टिंग से चलो, स्टार्टिंग से चलो। स्टार्टिंग से हमें यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि सर the ratio, इतना तो क्लियर हो गया कि Ratio दिया गया है, किसका ratio, of copper and zinc. जिसको कॉपर एंड जिंक में दिक्कत हो रही है वो इनको ए और बी समझ सकता है, वो इनको राहुल और रोहन समझ सकता है, ठीक है। वो इनको माधव और दीक्षित समझ सकता है, वो इसको अभिनव और माधव समझ सकता है। समझ रहे हो मेरी बात? कुछ भी आप वहाँ पे नाम समझ लो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। वो इसको उमंग और कुछ भी समझ सकता है, ठीक है। तो दो चीज़ है, कॉपर और जिंक है, इनका Ratio दे रखा है। Ratio सबको पता है, Ratio क्या होता है, जब भी हम दो क्वांटिटी का कंपैरिजन करते हैं, ठीक है, उसे हम Ratio कहते हैं। Ratio क्या है, फ्रैक्शन है, वो चीज़ हमने समझ ली। और Ratio हमेशा सिंपलेस्ट फॉर्म में दिया रहता है, ठीक है। ये जो Ratio 3:8 है, ये रियल नंबर नहीं है, ये रियल वैल्यू नहीं होती है, ठीक है। ये हमेशा क्या होता है, ये हमेशा क्या होता है, आप लोगों को ये चीज़ पता होनी चाहिए कि ये हमेशा सिंपलेस्ट फॉर्म में दिया रहता है, समझ रहे हो मेरी बात को। ये हमेशा आपको सिंपलेस्ट फॉर्म में ही दिया रहता है, तो वो चीज़ आपको ध्यान से समझ ली है, ठीक है। चलो, तो हमें क्लियर हो गया, Ratio दे रखा है 3:8, इसको करने का ट्राई करो वैसे, ठीक है। कॉपर का 3 हो गया एंड जिंक का क्या हो गया, 8 हो गया। ये बात सर हमें समझ आई। फिर था if the weight of zinc, यदि जिंक का वेट इन the alloy, इस एलॉय में जो हमने उन दोनों को मिक्स करके जो बनाया उसमें अगर जिंक का वेट कितना है, 128 ग्राम है, 128 ग्राम है, तो हमें कॉपर का वेट फाइंड करना है। ये यहाँ पे बहुत सिंपल सी स्टेटमेंट दे रखी है, ये हमें करना है। अब हम कैसे करेंगे, सबसे पहले हम देख लेंगे कि सर क्या है, कॉपर और जिंक का हमें क्या दे रखा है, Ratio दे रखा है। अगर मैं इसको यहाँ पे कॉपर मान रहा हूँ, देखो ध्यान से समझ लो, अगर ये कॉपर है, ठीक है, इसका जो मुझे दे रखा है Ratio वो क्या दे रखा है, 3 दे रखा है। अगर मैं बोलूँ जिंक, जिंक का मुझे जो Ratio दे रखा है वो कितना दे रखा है, 8 दे रखा है, ठीक है। फिर देखो अब मुझे जो जिंक का वेट दिया है वो 180 ग्राम है। जो जिंक का इसका मान लो जो हमें वेट दे रखा है वो कितना दे रखा है, 180 ग्राम दे रखा है। एंड जो कॉपर का वेट है वो बोला कि फाइंड करना है, तो मैं इसको क्या मान लूंगा, एक्स मान लूंगा। इतना आपने इसको समझना है, ठीक है। ये मैंने डेटा आपके सामने ला के रख दिया। अब हमने इसको क्या करना है, क्योंकि हम चैप्टर कौन सा पढ़ रहे हैं सर, हमने चैप्टर पढ़ा Ratio and Proportion पढ़ा, ठीक है। Ratio में समझ आ गया कि जब हम दो क्वांटिटी का कंपैरिजन कर रहे हैं, दो चीज़ों का कंपैरिजन कर रहे हैं, ठीक, क्वांटिटी और Proportion क्या है, जब हम दो Ratio का कंपैरिजन कर रहे हैं। ऐसे कैसे हमने कैसे करना है, बिल्कुल केयरफुली सुन लो। हमें दे रखा है कि कॉपर का दे रखा है मुझे कितना, 3 Ratio दे रखा है, एंड जिंक का कितना दे रखा है, 3:8 दे रखा है। ये Ratio दे दिया। अब हम क्योंकि एज अ Proportion हमें इसको करना है तो मैंने बीच में Proportion का साइन लगा दिया। जैसे हमने Proportion का साइन लगा दिया, हम यहाँ पे फिर क्या समझ रहे हैं कि जब हम दो चीज़ों का, दो Ratio का क्या कर रहे हैं, दो Ratio का क्या कर रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं, उसी को हमने क्या बोला था, Proportion बोला था। ओके, फिर क्या है, अब यहाँ देख लो जिंक का जो वेट है वो कितना 128 ग्राम है। इन दोनों में जिंक कौन है, पहले तो वो समझ लो जिंक कौन है। आप बोलोगे सर जो ये 3 है, ये 3 किसका, कॉपर का है। जो पहले लिखा होता है वही पहले का Ratio होता है, ठीक है। तो कॉपर के लिए 3 होगा, तो ये 3 तो है वो किसके लिए है, ये आपका कॉपर के लिए है। आंसर जो 8 है, 8 किसके लिए है, 8 है आपका जिंक के लिए, 8 है आपका जिंक के लिए। ओके, हमने क्या करना है, 128 ग्राम है किसका वेट, जिंक का। इस जिंक की जगह मैंने 128 लिख लेना है। अब मैं Proportion लगा दिया, जिंक पीछे था, कॉन्सिक्वेंट था, समझ आना, एंटीसीडेंट कॉन्सिक्वेंट पड़ा था Ratio में। 8 किसका है, जिंक का, तो 128 है जिंक का, तो मैंने जिंक के करस्पॉन्डिंग जिंक के रिस्पेक्ट में, जिंक के इक्वल में, जिंक के वैल्यू पे, जिंक की प्लेस पे, जिंक की जगह पे, जो समझना है समझ लो, ठीक है। 8 की जगह मैंने 128 कर लिया उसके सामने सामने। अब हमें बोला है कि कॉपर का वेट फाइंड करो, कॉपर के लिए 3 था तो मैंने पहले 3 कर दिया और उसको मैंने x मान लिया। बस मेन चीज आपका ये था, ये आपने समझ लिया। अब आप इजीली यहाँ से कैलकुलेशन तो कर ही सकते हो, बताओ कर सकते हो कैलकुलेशन इजी, आप यहाँ से कैलकुलेशन कर सकते हो कि 3:8 एज x is to 28। 3 क्या था, कॉपर था, कॉपर का वेट फाइंड करना तो मैंने कॉपर की जगह x लिख लिया, ठीक है। 8 क्या था, जिंक का वेट था, तो उसकी जगह मैंने 128 कर लिया। अब आपको पता है कि सर इजीली कर लेंगे इसको, हम फ्रैक्शन बना देंगे। 3:8 है, 3/8 हो गया, बीच में प्रोपोर्शन है, इक्वल हो जाएगा, ये x है एंड अपॉन 128। बताओ अब आप बोलोगे सर तो बहुत इजी कैलकुलेशन हो गई, अब यहाँ से तो हम इसको इजीली आंसर निकाल सकते हैं। अब इसका मुझे आंसर दो जल्दी, ठीक है, अब इसका मुझे आंसर दो जल्दी, अब इसका आंसर भाई आना चाहिए, ठीक है। जो इसका आंसर नहीं देगा उसको मैं आज निकाल दूंगा क्लास से, क्योंकि अब तुम लोगों के बहुत ड्रामे चल रहे हैं, ठीक है, समझ रहे हो बात को। इतनी लंबी आपकी क्लासेस होगी, इतना दूर तक आप आ गए, अब आप बेसिक कैलकुलेशन भी नहीं करोगे तो कैसे चलेगा। इसमें मुझे x की वैल्यू फाइंड करो, x हमने क्या माना है कि वो कॉपर का वेट माना है, वही हमारा आंसर होगा। तुरंत अब यहाँ से x की वैल्यू आपको बतानी है, ठीक है, x की वैल्यू आपको यहाँ से बतानी है। अब कौन कब बताता है वो मैं यहाँ पे एक बार टाइमर लगा लेता हूँ कि कौन कब बताता है, ठीक है, कि कौन कितनी देर में आंसर बताता है वो एक बार हम यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है, कौन कितनी देर में आंसर देता है या कौन कितनी जल्दी देता है, ठीक है। आपका टाइम स्टार्ट हो गया, पूरा मैंने आपको करके दे दिया, ठीक है। आपको सिर्फ यहाँ पे क्या करना है, थोड़ा सा रीअरेंज करना है उसको। अब देखते कौन कर पाएगा कौन नहीं कर पाएगा, ठीक है। थोड़ा बताओ आंसर। इक्वेशन मैंने आपको बना के दे दी, पूरा मैंने आपको थाली सजा करके दे दी, प्लेट सजा करके दे दी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, खाना खाना है। अब जिसको खाना आएगा, जिसने सीख रखा होगा कि खाना कैसे खाते हैं, वो तो इजीली कर लेगा, वो तो इजीली कर लेगा, ठीक है। बाकी फिर भूखा रहेंगे, बाकी लोग क्या रखोगे, लगा है क्या, ठीक है भाई, ठीक है भाई। माधव का आंसर आ गया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया Madhav, very good very good very good, बिल्कुल सही आंसर है माधव का। माधव ने 1 मिनट से पहले पहले कैलकुलेशन कर ली। और जल्दी करने का ट्राई करो, और जल्दी करने का ट्राई करो, ठीक है। एंड टाइम पे ज्वाइन किया करो भाई, ठीक है, लेट मत किया करो, सब लोग टाइम पे ज्वाइन किया करो, ठीक है। जो भी क्लास होती है तो उससे 5-10 मिनट पहले आपको क्लास में अवेलेबल रहना है, ठीक है। आपको अपनी नोटबुक वगैरह करनी है, ठीक है। अब ये डेली थोड़ा चलेगा भाई, ठीक है, डेली डेली। ये फर्स्ट क्वेश्चन है सिद्धार्थ, फर्स्ट क्वेश्चन चल रहा है अभी। लेट ज्वाइन क्यों किया सिद्धार्थ, लेट ज्वाइन क्यों किया? तो डेली डे नेटवर्क प्रॉब्लम होगी, कैसे चलेगा? नेट खत्म कर दिया होगा पहले तो नेटवर्क प्रॉब्लम नहीं होगी सुबह से, ऐसा तो नहीं है?
जब भी ऐसी प्रॉब्लम होती है तो फिर जब भी आधी क्लास के हो जाती है ना, तो फिर लाइव क्लास मत ज्वाइन किया करो, उस टाइम फिर आप अपनी प्रैक्टिस किया करो क्वेश्चन की, और जब रिकॉर्डेड आएगा फिर रिकॉर्डेड देखा करो, है ना, क्योंकि वैसे मैं फिर आपका आगे का छूट जाएगा उसमें। खैर अभी तो फर्स्ट क्वेश्चन चल रहा है ये, इस तरीके से किया करो। वेरी गुड, दीक्षिल का भी आंसर है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भाई, दीक्षिल का बिल्कुल सही आंसर आया, वेरी गुड। सार्थक ने यही आंसर बना दिया, सार्थक ने इसी को आंसर बना दिया, गलत है सार्थक, आंसर गलत है, अभिनव आंसर गलत है, आंसर गलत आ रहा है भाई। उमंग का आंसर किधर है? 3 3 4 4 कोचिंग जा रहा है उमंग और एक आंसर नहीं कर पा रहा है, हैं? ऐसे कैसे चलेगा? सुबह भी कि तुम स्कूल जा रहे हो, फिर उसके बाद भी तुम कोचिंग वगैरह ट्यूशन वगैरह जा रहे हो, फिर अलग से तुम्हारे कोर्स वोर्स अलग से चल रहे हैं और आंसर तुम एक क्वेश्चन का नहीं कर रहे हो, ऐसे कैसे चलेगा? ऐसे कैसे चलेगा? कम पढ़ो लेकिन अच्छा पढ़ो, ठीक है। पढ़ने को तो बहुत सारी चीज़ें हैं, सुबह से शाम तक, सुबह से रात तक बहुत खतरनाक तरीके से करोगे, लेकिन उसका रिजल्ट भी तो मिलना चाहिए ना, है ना। भले आप एक दिन में सिर्फ एक क्वेश्चन करो, लेकिन वो क्वेश्चन आपको हमेशा के लिए क्लियर होना चाहिए, हमेशा के लिए ना भी हो उस दिन के लिए तो क्लियर होना ही चाहिए यार, आगे ऐसा क्वेश्चन आए तो मैं इजीली उस क्वेश्चन को कर लूँ। है नहीं हो पा रहा भाई, प्रैक्टिस नहीं हो रही है तुम लोगों की, ऐसे कैसे चलेगा बताओ। मैं हमेशा ऐसे आऊँगा, ऐसे चिल्लाऊंगा, ऐसे बोलूँगा, तुम लोग प्रैक्टिस नहीं करोगे तो हमेशा ऐसे ही होगा, फिर सिर्फ दो ही आंसर मिले, बताओ ऐसे कैसे चलेगा। सब कुछ सजा के दे, सिर्फ एक्स की वैल्यू नहीं करोगे। आप मेरी एक बात समझ लो, मेरी एक बात को आप बिल्कुल केयरफुली सुनने का ट्राई करो, समझने का ट्राई करो, ठीक है। कि सर मान लो हमारे सामने कोई भी क्वेश्चन आ गया, यही आपके सामने क्वेश्चन था, स्टेटमेंट थी इसमें, ठीक है। अब आपका फर्स्ट स्टेप क्या है कि इस स्टेटमेंट को आपने समझना था कि क्वेश्चन में क्या बोला गया है। अब तुम लोग प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, पहली बात तो तुम स्टेटमेंट को नहीं समझ पाओगे अगर ऐसे हल्के में लोगे तो। अगर एक बारी के लिए आप स्टेटमेंट को समझ भी गए, फिर आपको उसको इक्वेशन में कन्वर्ट करने में दिक्कत आएगी क्योंकि प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो। चलो इक्वेशन में भी आपने उसे कन्वर्ट कर दिया, फिर आपको इस तरीके का यहाँ पे ये कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस तुम कर नहीं रहे हो तो कैलकुलेशन में तुम लोग फंस जाओगे, समझ रहे हो। तो अगर आपने अभी भी प्रैक्टिस अपने स्टार्ट नहीं करी, रिवीजन अपना स्टार्ट नहीं करा, तो चाहे तुम कितना भी आगे का पढ़ लो, कितना भी चैप्टर खत्म कर लो, हमेशा फंसते रहोगे। इसका क्या है सोल्यूशन? प्रैक्टिस करते रहो। जहाँ दिक्कत आती है मैं आपके साथ हूँ, ठीक है, लेकिन स्टार्टिंग तो भाई आपको प्रैक्टिस से ही करनी पड़ेगी, समझ रहे हो, क्योंकि जब तक अपने आप से प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक ऐसे फंसते रहोगे, ठीक है।
इन चीज़ों का ध्यान रखो, स्टार्टिंग तो करनी पड़ेगी आपको, है ना, अपने आप से ही। चलो बताओ क्या होना था इसमें। सिंपल क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन था, क्या था ये क्वेश्चन तो चलो हमने कब का कर लिया, कैलकुलेशन सिंपल थी, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी थी। अपने हिसाब से देख लो, जो जितना दिमाग लगाएगा आपको पता है कि सर मुझे एक्स की वैल्यू चाहिए। कई बारी मैंने आपको समझा रखा है, हमें जिसकी वैल्यू चाहिए उसके साथ कुछ भी नहीं होना चाहिए, उसके साथ जो कुछ भी है उसे आपने हटा देना है। हटा देना है कहाँ, इक्वल के दूसरी साइड भेज देना है, ठीक है। मैं इसको और शॉर्ट करवा रहा हूँ, बाकी अभी बताऊंगा किसी ने दूसरे तरीके से किया होगा। एक्स के साथ ये 128 देखो क्या है, आप बोलोगे सर एक्स के साथ 128 किस में है, डिवाइड में है। अगर ये इक्वल के दूसरी साइड जाएगा तो ये मल्टीप्लाई में जाएगा, ऐसा समझ लो। या ये समझ लो एक्स के साथ 128 क्या है, डिनोमिनेटर में है। अगर ये इक्वल के दूसरी साइड जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, न्यूमरेटर में जाएगा। ये चीज़ आपने समझी है। तो 128 यहाँ नीचे है तो यहाँ जाके वो ऊपर चला जाएगा, और 3 के साथ क्या होना है, हमेशा मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। किसी नंबर के साथ वो जा रहा होगा, मल्टीप्लाई होता है। 3 इंटू 128 हो गया और अपॉन में ये 8 ऑलरेडी था। बस आगे आप ऐसा नहीं समझना है कि सर हमने एक्स यहाँ क्यों लिखा यहाँ क्यों नहीं लिखा, हर जगह से आंसर सेम आएगा। अब देखो आप या तो 128 इंटू 3 को क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, फिर 8 से डिवाइड करना, हो सकता है वो नंबर बड़ा हो जाए। हम क्या करेंगे, हो सकता है 8 से इसको हम कैंसिल आउट कर सके, चेक करना है, प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि क्वेश्चन को आपको जितना जल्दी हो सके सिंप्लीफाई करना है, तुरंत आंसर निकालना है। ये हो जाएगा आपका कितना, 8 1 जा 8 हो गया। मैंने 8 से 128 को डिवाइड कर रहा हूँ, 8 1 जा 8 हो गया, 12 की जगह आप कितना बच गया होगा वहाँ पे, 4 बच गया 48 एंड 8 6 जा 48, तो 16 आ गया, ठीक है। आपको अब टेबल पता होती तो आप सीधे माइंड में आता 16 8 जा 128 होता है भाई। अब क्या बचा आपके सामने, 3 बचा, इंटू में ये क्या बचा, 16 बचा, एंड 16 3 जा कितना होता है, 48 होता है। तो आंसर आ गया आपका, एक्स की वैल्यू आई आपकी 48। तो हम क्या करेंगे कि जो कॉपर का वेट था, ठीक है, जो कॉपर का क्या था, वेट था, ठीक है, कॉपर वेट, वो क्या हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, वो मिला हमें कितना, 48, वो हमें मिल गया। बताओ क्लियर होगा सबको, वो हमें कितना मिल गया, 48, वो हमें मिल गया। 45 कैसे होगा, 48 होगा ना, वो हमें 48 मिल गया। बताओ ये बात भी सब लोगों को क्लियर हो गई, इसमें कोई इश्यू है, किसी को कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो बताओ। सब समझ आ रहा है, सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं, ओके, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है। थोड़ा सा एक छोटा सा प्रॉब्लम है, क्योंकि आपको पता है मैं उत्तराखंड से बिलोंग करता हूँ और उत्तराखंड में बारिश वारिश का सीज़न आता है बहुत तगड़ा वाला, ठीक है, बहुत आंधी तूफान चलते हैं, तो ये लाइट की <laughs> प्रॉब्लम आजकल चल रही है, ठीक है। अभी भी बारिश आ रही थी बहुत खतरनाक वाली, ठीक है। अभी क्या है कि जो भी दिन से लाइट नहीं थी, फिर तो इन्वर्टर से चल रहा है, तो ये बहुत ज़्यादा लाइट खींचता है, ठीक है। अभी मैं लाइट ऑफ कर रहा हूँ, ठीक है, सिर्फ अब मैं बिल्कुल ब्लैक हो जाऊँगा, स्क्रीन तो दिखती रहेगी, ठीक है।
क्या है कि उसके चांसेस है वो थोड़ी लंबा चलेगा, आपका वो फील नहीं आएगा, ठीक है, लेकिन हमें पढ़ना है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है, दिक्कत तो नहीं है भाई, ऐसा चलेगा तो कंफर्टेबल रहेगा, है ना। ठीक है, चलो, तो इसका आंसर सबको क्लियर होगा। यहाँ तक किसी को अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो बताओ, कोई भी अगर यहाँ तक किसी को दिक्कत आई तो बताओ, ठीक है। कोई भी अगर आपको यहाँ तक प्रॉब्लम आई है बताओ भाई, अगर यहाँ आपको कोई भी समस्या आ रही है, कोई भी दिक्कत आ रही है तो बताओ, आपको अगर कोई भी इश्यू आ रहा है तो बताओ भाई। सब क्लियर है, ठीक है। हो सकता है किसी ने इस क्वेश्चन को ऐसा करा होगा, हो सकता है कि आपने इस क्वेश्चन को ऐसा करा होगा, ऐसा करा होगा, दिखाता हूँ, ऐसा करा होगा, हो सकता है आपने इसको ऐसा करा होगा, भाग यार तू यहाँ, हो सकता है आपने इसको ऐसा करा होगा, ऐसा क्या आपने यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करा होगा, ठीक है। ऐसा भी आप, मैं इसको आपको समझा देता हूँ। और हो सकता है आपने यहाँ पे क्या करा होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करा होगा। ये क्या है, यहाँ पे 3/8 था, यहाँ पे क्या था 3/8 था, is equal to मैं यहाँ पे क्या था x/128 था, x/128 था। किसी ने बोला सर मैंने इसको यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करा, क्या हो जाएगा, 8 इंटू एक्स करोगे 8x हो जाएगा, क्या हो जाएगा 8x हो जाएगा, is equal to में 3 इंटू 128 हो जाएगा। हो गया। आप बोलोगे सर आपने हमें ऐसा भी सिखाया था, x के साथ 8 क्या है मल्टीप्लाई है, इक्वल के दूसरी साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो ये ऐसे एक्सप्रेशन तो बन गया ये वाला, भले ही आगे पीछे कैसा भी उससे दिक्कत नहीं आती है। तो ये ऐसा एक्सप्रेशन बन गया, यहाँ से आप इसके इजीली सॉल्व करोगे, यहाँ से भी आपका आंसर क्या आ जाएगा, यहाँ से भी आपका आंसर 48 आ जाएगा। क्लियर है, समझ आया सबको क्वेश्चन, समझ आया सबको क्वेश्चन? आगे चलूँ बताऊँ, अगर यहाँ तक क्लियर हो गया, अगर यहाँ तक क्लियर हो गया आपको तो आगे चल लें, आगे चल लें, स्पीड बढ़ाओ, स्पीड बढ़ाते हुए चलो, ये कुछ बात बनेगी फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपका पॉपुलेशन। पॉपुलेशन तो सब लोग समझते हो, क्वेश्चन को लिखते जाओ और उसको समझते भी जाओ, ठीक है। तो population of a town, population of a town is, जो टाउन की पॉपुलेशन है वो कितनी है 1062, 106, ठीक है। Out of which out of which 6195 are male, 6195 are क्या है, मेल है। फिर बोला आपको what is the ratio of, what is the ratio of female, what is the ratio of females to males। ये एग्जाम के क्वेश्चन है, एग्जाम में इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे, ठीक है। एग्जाम में आपसे इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इस बात का ध्यान रखना भाई, ठीक है। एग्जाम में इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बताओ, पहला स्टेटमेंट समझो, उसके बाद स्टेटमेंट को क्वेश्चन में कन्वर्ट करो, उसके बाद तो फिर चीज़ें आपको क्लियर हो ही जाएगी। मैं आपको विजिबल तो होऊंगा नहीं, है ना, विजिबल तो हो नहीं रहा हूँ मैं आपको, तो मुझे क्या ही देखोगे, है ना, मेरी शेडो दिख रही होगी ना बस, भूत है ना, बोलेंगे आज हमने भूत की क्लास ली है ना, आज भूत ने हमें पढ़ाया, ऐसा बोलोगे, ऐसा बोलोगे क्या? देखते हैं सबसे पहला आंसर कौन देता है। पहली बात क्वेश्चन को समझने का ट्राई करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन को समझो कि हमें पॉपुलेशन दे रखी है, पॉपुलेशन सबको क्लियर है, जनसंख्या, किसी भी क्षेत्र में किसी भी जगह कितने लोग रहते हैं, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, पॉपुलेशन कहते हैं, ठीक है। हमारे इंडिया में कंट्री में टोटल कितने लोग हैं, ठीक है, टोटल कितने पीपल हैं, तो क्या हो जाएगी, पॉपुलेशन हो जाएगी। Population of a town, town मतलब जो कस्बे होते हैं ना, छोटी जगह होती है, ठीक है, टाउन, ठीक है। जो टाउन है, जो कस्बा है, वहाँ की जो जनसंख्या है, वहाँ पे जो लोग रह रहे हैं, वो लोग रह रहे हैं 10,620, ठीक है। आउट ऑफ which, इनमें से, इन 10,620 में से 6195 क्या है, मेल है, 6195 आदमी है, ठीक है, या बच्चे होंगे, बच्चे मतलब या तो बॉय होंगे, ये समझ लो, ठीक है, मेल तो समझते हो ना, ठीक है। फिर बोला कि what is the ratio, इतना तो ये स्टेटमेंट है आपको दे रखी कि जो पॉपुलेशन है टाउन की 10,620 है, उसमें से 6,195 मेल है। अब आपको क्वेश्चन पूछा कि बताओ what is the ratio, आपको Ratio निकालना है ऑफ फीमेल एंड मेल का, फीमेल और मेल का आपको Ratio निकालना है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।
लेकिन सर इस क्वेश्चन को करने के लिए, हमें क्या आना चाहिए? इस क्वेश्चन को करने के लिए एक तो हमें अगर थोड़ा HCF हमें आना चाहिए। अगर हमें HCF निकालना आता है क्वेश्चन को हम बहुत अच्छे से कर सकते हैं। अगर HCF निकालना हमें नहीं आ रहा तो सर हमें डिवाइड करना आना चाहिए, बहुत अच्छे से हमें डिवाइड करना आना चाहिए, ठीक है। अगर हमें डिवाइड करना भी आ गया तो हम इजीली कर लेंगे। फिर हमें थोड़ा इसमें जो और अच्छे से करना चाहेगा, अगर जिसको डिविजिबिलिटी रूल्स क्लियर है उसके लिए और आसानी हो जाएगी, ठीक है। अगर ये भी क्लियर है तो एट the end हमें पता है इसमें क्या करना है, हमें रिड्यूस करना आना चाहिए। रिड्यूस करना सिखा रखा है, चाहे वो फ्रैक्शन हो चाहे वो Ratio हो, मतलब स्टैंडर्ड फॉर्म में या सिंपलेस्ट फॉर्म में हमें उसे रिड्यूस करना आना चाहिए, ठीक है। बाकी क्वेश्चन में कुछ नहीं। हमेशा एक बात ध्यान रखना, एक बात मेरी ध्यान रखना, जब भी हमें Ratio निकालने को बोला जाएगा तो जो पहले लिखा होगा उसी का Ratio हमें पहले लिखना है। जैसे यहाँ पे बोला है कि हमें Ratio निकालना है किसका, फीमेल टू मेल, फीमेल और मेल का Ratio निकालना है, तो मैं फीमेल के नंबर को पहले लिखूंगा और मेल के नंबर को बाद में लिखूंगा। अगर ये क्वेश्चन ऐसा होगा कि मेल टू फीमेल का निकालो, मतलब मेल पहले लिखा है तो मैं मेल का नंबर पहले लिखूंगा। इस बात को आप लोगों को ध्यान से समझना है। अब हमें बोला है क्या करो, Ratio निकालो फीमेल टू मेल का। हमें पहले उनका नंबर तो पता होना चाहिए ना, नंबर हमें पता होना चाहिए। अब हम यहाँ से देख लेंगे कि ठीक है सर, हमें यहाँ पे जो टोटल पॉपुलेशन दे रखी है, तो हमें यहाँ पे क्या दे रखी है, टोटल पॉपुलेशन दे रखी है। ये ऐसी मैं इन्फॉर्मेशन के लिए आपको लिखवा रहा हूँ। टोटल पॉपुलेशन है कितनी, 10,620, ठीक है सर। इसमें से जो मेल हमें दे रखे हैं, नंबर ऑफ मेल्स, जो मेल्स दे रखे हैं, मेल है कितने, 6195 मेल है। अब आपको बोला Ratio निकालो फीमेल और मेल का। जब हम यहाँ Ratio निकालने जाएंगे, हम Ratio किसका निकाल रहे हैं, फीमेल का निकाल रहे हैं, फीमेल्स का निकाल रहे हैं एंड किसका, मेल का निकाल रहे हैं। पहले हमें इनका कुछ वैल्यू तो पता हो। मेल की वैल्यू तो मुझे पता है, मेल कितना है 6195 है, मेल कितना है 6195, ये नंबर ऑफ मेल है। तो हमें जब तक यहाँ पे नंबर ऑफ फीमेल पता नहीं हुई, मैं कैसे इसका Ratio निकाल लूँ बताओ, मैं इसका Ratio नहीं निकाल पाऊंगा। अब यहाँ से जो थोड़ा अपना दिमाग लगाएगा, जो कि लगाना पड़ेगा आपको, ठीक है, जो कि आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है, कोई आपकी हेल्प करना नहीं आएगा एग्जाम में, समझ रहे हो, आपको खुद से ही करना पड़ेगा। आप देखोगे, ये बहुत परेशान कर रही है, ठीक है। आप देखोगे क्या देखोगे आप यहाँ पे, क्या देखोगे आप यहाँ पे, आप यहाँ पे देखोगे कि सर मेल है 6195 एंड टोटल पॉपुलेशन है 10,620। यहाँ से आप समझ जाओगे कि जो 10,620 है इसमें से अगर मैं मेल को माइनस कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा, ऑब्वियसली सर मुझे क्या मिलेगा, फीमेल मिलेंगी, ठीक है, मुझे नहीं मिलेंगी, क्वेश्चन का आंसर मिलेगा, ठीक है। तो हम क्या कर लेंगे, हम यहाँ से क्या कर लेंगे, नंबर ऑफ, पहले मैं यहाँ पे भी लिख लेता हूँ कि नंबर ऑफ मेल्स इतने थे, अब हम यहाँ से क्या कर रहे हैं, नंबर ऑफ फीमेल्स हम यहाँ से निकाल रहे हैं। हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ फीमेल क्या हो जाएगा, जो भी वहाँ पे टोटल पॉपुलेशन है, ठीक है, जो भी यहाँ पे पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन माइनस Minus number of males, population minus number of males, ठीक है, population minus number of males, ठीक है। जो पॉपुलेशन है वो कितनी है, वो है 10,620। इसमें से हम माइनस करेंगे किसको, नंबर ऑफ मेल को 6,195 को, ठीक है। कर लेते हैं माइनस, माइनस करेंगे, 10 माइनस 5 कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। यहाँ पे 1 बचा, 11 माइनस 9 करोगे जाएगा, यहाँ पे आपका 5 बचा, 5 में से 1 करोगे 4 हो जाएगा, यहाँ से आपका 0 ऐसे आएगा, यहाँ से आपका क्या हो जाएगा 1, 10,425। गलत तो नहीं करा मैंने, गलत कर दिया मैंने, सेकंड 10 माइनस 5 5 हो गया, यहाँ पे 11 माइनस 9 2 हो गया, यहाँ पे कितना 5, 5 माइनस 9, अच्छा यहाँ पे ये 0 है ना, तो 9, 9 में से कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, यहाँ से कितना हो जाएगा, 10 माइनस 6 होगा ना, 4, 4 होगा यहाँ पे, 4 4 2 5 होगा, ठीक है, 4 4 2, क्लियर है। माइनस कर लिया, 4 4 2 5 मुझे क्या मिला, नंबर ऑफ फीमेल मिली। अब कुछ भी नहीं है, हमें Ratio किसका निकालना है, फीमेल टू मेल का हमें Ratio निकालना है। क्या Ratio निकालना है, फीमेल टू मेल का। फीमेल कितनी है, 10,620 है, सॉरी सॉरी सॉरी, फीमेल कितनी आई, फीमेल आई 4425 फीमेल आई, और मेल कितने थे 6195, ये Ratio है। लेकिन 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 जो ये Ratio है ये रियल Ratio नहीं है, ये तो नंबर है अभी, ठीक है, ये अभी नंबर है, ठीक है। हमें किसी भी वैल्यू का Ratio बनाने के लिए हम क्या करते हैं, किसी भी नंबर का Ratio बनाने के लिए हम क्या करते हैं, उसको रिड्यूस्ड फॉर्म में, सिंपलेस्ट फॉर्म में हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं बोल रहा था आपको इन दोनों को एक ही नंबर से रिड्यूस करना आना चाहिए, ठीक है। आपको इन नंबर को रिड्यूस करना आ गया तो आप इजीली यहाँ पे Ratio बना सकते हैं, ठीक है। कोई बोलेगा सर ये 5 से डिवाइड हो रहे हैं दोनों, तो आप इनको 5 से डिवाइड कर लो, या अगर आपको सीधे सीधे रिड्यूस्ड फॉर्म चाहिए, Ratio चाहिए, आप इन दोनों का अगर HCF निकालोगे, उससे इन दोनों को डिवाइड करोगे, आपको तुरंत आंसर मिल जाएगा। अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, बताओ, अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से इनको प्रोसेस, ठीक है, किस तरीके से आप इनको प्रोसेस, ठीक है। चलो इसका Ratio निकालो। भाई लाइट का प्रॉब्लम है सरन्या, ठीक है, एक्चुअली लाइट नहीं है, ठीक है, बहुत बारिश हो रही है आजकल उत्तराखंड में ना, तो उसकी बैटरी लो हो जाएगी ना, ये तो वार्निंग दे रहा है बैटरी लो का, ज़्यादा लाइट लगी रहती है ना, आपको पता है इधर पूरी 10 से भी ज़्यादा है, तब जाके तुम लोग मुझे देख पाते हो। क्या ये पर लाइट लगी है तो वो बहुत ओवरलोड हो जाता है ना जब वो बैटरी लो, इसलिए बताओ भाई। अब ये काम आपका है, आपको या तो इनका सिखा रखा है ना रिड्यूस कैसे करना है, Ratio कैसे निकालना होता है, वो आपको सिखा रखा है, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर ठीक है, हम अगर इसको, अगर हमें इनका HCF निकालना नहीं आ रहा आज, जो कि आना चाहिए आपको, हम इसको कैसे करेंगे? हमें इसको रिड्यूस करना है, इन दोनों को एक ही नंबर से करना है। 5 का डिविजिबिलिटी रूल तो पता है ना, लास्ट में 5 5 है तो डिवाइड हो जाएगा, 5 से कर लो। आपने कर दिया इसे 5 8 जा 40, कितना बचा 4 बचा, ये 42 हुआ। फिर 5 8 जा 40, कितना बचा 2 बचा 25, 5 5 जा 25, एक तो ये हो गया। फिर इसे करोगे 5 1 जा, अब डिवाइड करना भी नहीं आएगा तो तुम वहाँ पे जो क्लास के आपको वहाँ पे लिखा आ रहा कुछ एंड क्लास का कुछ ऑप्शन आ रहा होगा, या लीव क्लास का ऑप्शन आ रहा होगा, या एग्जिट now का ऑप्शन आ रहा होगा, आप एग्जिट करके आराम से अपना इधर उधर खेलने चले जाओ, ठीक है, क्योंकि आपके बस का फिर कुछ भी नहीं है अगर तुम लोग डिवाइड भी नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। 5 से इसको डिवाइड करा, 5 1 जा 5, 1 बचा वहाँ पे 11 हुआ, 5 2 जा 10, 19 हुआ, 5 3 जा 15 एंड कितना वहाँ पे 5 3 जा 15, 4 बचा 45, 5 9 जा 45। अब ये बन गया। फिर आपको इसको अब रिड्यूस ही करना है। देखो अब किससे होगा, ये दोनों 5 से तो होंगे नहीं, किसी और से देख लो, 3 से हो रहा है, 3 से हो रहा है, 3 का डिविजिबिलिटी रूल क्या है, सबको प्लस कर दो, 8 8 16, ये वाला हो रहा है, ये हो रहा है, 2 3 3, ठीक है, 3 से हो रहा है तो मैं इसको 3 से देखो पहले मैंने इसको किससे करा, मैंने इसको डिवाइड करा किससे, मैंने इसको डिवाइड करा किससे, डिवाइडेड बाई 5, 5 से मैंने इसको डिवाइड करा, ठीक है। फिर मैं अब इसको डिवाइड कर रहा हूँ किससे, डिवाइडेड बाई 3 से कर रहा हूँ, ठीक है, डिवाइड बाई 3 से कर रहा हूँ। ये हो जाएगा कितना, 3 2 जा 6, ठीक है, 3 2 जा 6, कितना बचा 2 बचा, वहाँ पे 28 हुआ, 3 9 जा 27 एंड वहाँ पे 15 में 3 5 जा 15, फिर ये क्या हो जाएगा, 3 4 जा 12 हो जाएगा, 3 1 जा 3 हो जाएगा, 3 3 9 हो जाएगा, ठीक है, 4 1 3। फिर ये किससे हो रहा है, अब ये 3 से नहीं हो रहा है, 5 से भी नहीं हो रहा है, ठीक है, ठीक है, और किससे हो रहा है, 4 से तो होगा नहीं खैर, और देख लो 6 से, 3 से नहीं हो रहा तो 6 से भी नहीं होगा, 7 से एक बार ही चेक कर लो, ठीक है, 7 देखो इसमें आपको ऐसा लफड़ा रहेगा, इसमें आपको ऐसा लफड़ा रहेगा, इतना तो आपने कर लिया, इतना तो आपने कर लिया, इसीलिए बोलता हूँ जब भी ऐसे नंबर आते हैं आप सीधे इनके HCF से उनका HCF निकालो और HCF से इन दोनों को डिवाइड कर लो, रिड्यूस फॉर्म मिल जाती है, ठीक है। नहीं तो ऐसे में इसमें बहुत टाइम लगता है, ऐसा देखना में से पड़ता है, ठीक है। चलो फिर और देख ही लेते हैं कि किससे हो रहा है, 7 से होगा, 7 4 28, 7 से भी नहीं होगा, फिर 11 से होगा क्या, 8 से भी नहीं होगा, 9 से तो होगा नहीं, फिर 11 से देख लेते हैं, 11 2 जा, 11 से भी नहीं होगा, दोनों एक ही नंबर से होना चाहिए। 12 से होगा, 12 से भी नहीं होगा, 13 से होगा, 13 को देखो या 295 को देखो, किस शायद ये कोई या प्राइम नंबर वहाँ पे फंस गया होगा, उस ऐसे वो ढूंढने में हमें काफ़ी दिक्कत आती है फिर, ठीक है। या तो आप इन दोनों का HCF निकाल लो, इन दोनों का HCF निकाल लो, उससे डिवाइड कर लो। वैसे अगर आप इन दोनों का HCF निकालोगे ना, 4425 और 6195 का अगर आप HCF निकालोगे, ये आपको HCF 885 मिलेगा। HCF आपको कितना मिलेगा, 885 आपको HCF मिलेगा। फिर मैं 885 से इन दोनों को डिवाइड कर लूँगा, मुझे रिड्यूस्ड फॉर्म मिल जाएगी। ये क्या मिल जाएगी, रिड्यूस्ड फॉर्म फिर मुझे मिल जाएगी। समझ रहे हो बात को? अच्छा, तुम लोग डिवाइड भी 395 बता रहे हो, ऐसा मत करो यार, डिवाइड तो सही आपको बता, कम से कम डिवाइड तो सही बता दो। तो ठीक है, इतना हो गया। इसके बाद देख लो और करो, ट्राई करो, बड़े ही नंबर से होगा, फिर ये बड़े ही नंबर से होगा, 17 से हो रहा है शायद, 17 वन जा 17, HCF 59 आ रहा है HCF, ठीक है। 59 से आप इसको डिवाइड कर लो, ये होगा 59 5 जा, ये होगा 59 5 जा 295, 59 7 जा 143 आएगा, ठीक है, 413 आएगा। अगर मैं 59 को 7 से करता हूँ, 7 6 ठीक है, 3 6 7 5 जा 35 6 है, बिल्कुल सही। इन दोनों का HCF क्या आएगा, 59 आएगा। मतलब ये अब 59 से रिड्यूस हो रहा है। मैंने डिवाइड बाई करा इसको, किससे डिवाइड बाई 59 से करा, 59 5 जा होता है 295 एंड 59 7 जा होता है 413। ये आया हमारा फाइनल Ratio का आंसर, ये आया हमारा, समझ रहे हो, ये आया फाइनल। आप इसको स्टार्टिंग में भी कर सकते थे, आप इसको यहाँ पे भी कर सकते थे, आप इसको यहाँ पे भी कर सकते थे, कहाँ पे, यहाँ पे भी आप इसको कर सकते थे। और अगर मैं स्टार्टिंग में HCF लेता, HCF ले लेता मैं किसका, HCF of 445 and 6195 का मैं HCF लेता ना, मुझे वो मिलता 885, मुझे HCF मिल लेता। फिर मैं 885 से अगर मैं फिर डिवाइड कर लेता, ठीक है, अगर मैं इसको डिवाइड कर लेता किसको, 4425 को, मुझे आंसर यहाँ पे मिल जाता कितना, मुझे यहाँ पे आंसर मिल जाता कितना, 5 मिल जाता। और अगर मैं फिर 885 से 1239 को डिवाइड करता तो मुझे यहाँ पे आंसर 7 मिल जाता, तो मेरा 5:7 हो जाता। यहाँ से 5 आया, यहाँ से 7 आया, वो हमारा Ratio बन जाता, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चन रहते हैं यार, आपको समझना पड़ेगा, चीज़ों को आपको करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तब जाके आपको चीज़ें क्लियर होंगी।
है, तब जाके आपको चीज़ें क्लियर होंगी। मैंने बोला था ना, जब तक आपके बेसिक क्लियर नहीं होंगे आप लोग फिर परेशान ही रहोगे, तो इन चीज़ों का ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्या ऐसे करना था। चलें आगे सर, नेक्स्ट देख लो क्वेश्चन। चले कम चांसेस है इतना बड़ा आपको वो दे दें कि आप बहुत फंस जाओ उसमें, कि ऐसे नंबर नहीं आएंगे। मैंने जस्ट प्रैक्टिस के लिए डाल रखा है क्वेश्चन, लेकिन फिर भी कॉन्सेप्ट तो सेम ही है, आपको तो करना आना ही चाहिए क्योंकि कॉन्सेप्ट तो सेम ही है, ठीक है। नेक्स्ट देख लो, बढ़िया हम क्वेश्चन कर रहे हैं, ये हम क्वेश्चन कर रहे हैं कि इनकम ऑफ, नोट करते जाओ और क्वेश्चन को समझते जाओ। इनकम ऑफ राहुल, राहुल की जो इनकम है, राहुल की जो कमाई है, राहुल एंड प्रमोद, ये राहुल एंड प्रमोद, ठीक है। Income of Rahul and Pramod, the income of Rahul and Pramod are in the ratio, are in the ratio, are in the ratio, जो Ratio दे रखा है उनकी इनकम का 5:8 Ratio दे रखा है, ठीक है। फुल स्टॉप के बाद राहुल अर्न, अब आपको स्टेटमेंट भी तो समझ आनी चाहिए ना कि स्टेटमेंट में पूछा क्या जा रहा है, स्टेटमेंट में पूछा क्या जा रहा है ना। तुम लोगों को नोट करना है ना, तुम लोगों को क्वेश्चन का आंसर करना है ना, तुम लोगों को कैलकुलेशन करनी है। कर क्या रहे हो तुम लोग, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। तुम लोग करते क्या हो ना, तुम लोगों को फास्ट नोट करना, ऐसा भी नहीं है कि अपना अलग से क्वेश्चन कर रहे होंगे ना, क्वेश्चन समझना है ना, कैलकुलेशन करनी है ना, नोट करना है, कुछ तो कर लो यार, है कुछ तो कर लो। ऐसे क्या करते हो तुम लोग बताओ, ऐसे कैसे चलेगा, कर लो क्या। क्वेश्चन हम लिख रहे थे, Rahul and Pramod are in the ratio, are in the ratio, ठीक है, 5:8। राहुल अर्न, अर्न मतलब वो जितना कमाता है, जितनी कम है, कितनी है, 22,500 है, 22,500। ये कितनी, ये पर मंथ की, ये क्या है, ये पर मंथ की, पर मंथ, ठीक है। फिर आपको बोला how much does Pramod, how much does Does Pramod earn per month? How much does Pramod earn per month? तो पर मंथ कितना अर्न करता है? राहुल की तो इनकम दे रखी है, Ratio भी दे रखा है, बहुत इजी क्वेश्चन है। जैसे अभी हमने वो वाला क्वेश्चन करा था ना कॉपर एंड जिंक वाला, ठीक है, जैसा ही क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे, ठीक है। आज तुम मेरी शैडो से पढ़ रहे हो, है ना, आज तुम लोग मेरी शैडो से पढ़ रहे हो। ट्राई करो, ट्राई करो, ट्राई करो, ट्राई करो, ट्राई करो। एक आंसर तो आ गया, ज़्यादा नहीं हो गया सरन्या ये आंसर? तो लाखों में जा रहा है, इतना ज़्यादा होगा क्या? इतना ज़्यादा नहीं होगा यार, क्योंकि राहुल की हज़ारों में है और Ratio भी उतना ज़्यादा है नहीं, 5:8 का है, उतना ज़्यादा डिफरेंस भी है नहीं Ratio में, ज़्यादा आ रहा शायद। अरे देखो इतना तो सबने किया, इतना तो सब। अब देखो ऐसे क्वेश्चन बहुत एक बार आप समझ गए। राहुल प्रमोद का 5:8 है, ध्यान से समझना है आपको। राहुल और प्रमोद का, ये राहुल का है और ये किसका, ये प्रमोद का है। राहुल का कितना दे रखा है Ratio? 5 दे रखा है। प्रमोद का कितना दे रखा है? 8 दे रखा है। आपको समझना पड़ेगा कि राहुल की सैलरी दे रखी है 500, मैं राहुल के आगे लिखूंगा यहाँ 22500। समझ रहे हो मेरी बात को? सीधे सीधे हमने क्या कर देना है, राहुल की जो सैलरी का Ratio 5 है, प्रमोद की सैलरी का Ratio 8 है, हम इसका प्रोपोर्शन बना देंगे। राहुल का देखो, राहुल का 5 है तो मैं राहुल की 5 है तो मैं इस 5 के ही सामने, क्योंकि Ratio का एंटीसीडेंट आगे वाला, यहाँ भी Ratio का आगे वाला हमें लिख लेना है, ठीक है। तो राहुल के लिए कितना है, 500 है, इस 2 हमें ये प्रमोद के लिए था 8 और प्रमोद का हमें फाइंड करना है, तो यहाँ हमने x मान लिया या कुछ भी आप वहाँ पे लिख लो, ठीक है, ओके। अब इसको क्या करना था, 5/8 हो गया is equal to 500 upon में x हो गया। हमें किसकी वैल्यू चाहिए, एक्स की वैल्यू चाहिए, एक्स के साथ जो कुछ भी हटा दो। बट यहाँ पे थोड़ी दिक्कत हो जाती है क्योंकि ये एक्स अपॉन में एक्स हमेशा न्यूमरेटर में रहना चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पे पहले आपको समझाने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर लूँगा। ये हो जाएगा 5 into x is equal to 500, ठीक है, 22500, और यहाँ पे इंटू में क्या हो जाएगा 8 हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया। यहाँ से x की वैल्यू निकालो, वही आंसर है। अब जिसने यहाँ से मुझे x की वैल्यू नहीं बताई ना, उसे तो मैं क्लास से भगा दूंगा, फिर कभी इनरोल नहीं करने वाला, ठीक है। अब मैं उसे भगा, बहुत ड्रामा हो गया तुम लोग के साथ जितने प्यार से चल रहे हैं ना, तुम लोग उतना ही हल्के में ले रहे हो, ठीक है, उतना हल्के में ले रहे हो, तो ऐसे ऐसे थोड़ा ना चलेगा। जिसने x की वैल्यू नहीं दी, ठीक है, मैं भगाने वाला हूँ। बहुत सिंपल है, 5x is equal to 22500 into 8 है, तो आपको x की वैल्यू बतानी है। अब तक आंसर आना चाहिए थे, पता तुम लोगों को। अब तुम लोग बच्चे थोड़ी ना हो, बच्चे होंगे भी लेकिन <laughs> मतलब पढ़ाई में आप बच्चे नहीं हो, इतना कुछ आपने पढ़ लिया। कौन सी क्लास ये चल रही है मैथ की, देख रहे हो कहाँ तक हम पहुँच गए मैथ में। इतना एक तो तुम्हें इतना टाइम भी दो मैथ के लिए, ऊपर से तुम लोग नॉर्मल मल्टीप्लाई डिवाइड ही यहाँ पे चल रहा है, वो भी नहीं करोगे तो तुम क्या करोगे, मुझे समझ, क्या करोगे फिर तुम, तो कैसे चलेगा तुम लोग ही बताओ, फिर ऐसे कैसे चलेगा, ऐसे कैसे चलेगा फिर बताओ। कैसा है सरन्या आंसर सही? ये हल्के में ले रहे हो ना आप, अभी गेम बजाना पड़ेगा। वेरी गुड, सिद्धार्थ का भी आ गया, गुड। बाकी लोग आराम से। अभिनव का भी आ गया, बहुत बढ़िया, इस बारी सही आंसर आ गया, सारी सही आ गया, वेरी गुड। और भी दो आंसर, दो आंसर दो, सार्थक आंसर दो, दीक्षित, माधव, माधव भी क्या, उमंग, उमंग भी पता नहीं कहाँ जा रखा है। इतने हमने कॉन्सेप्ट कर लिए, तुम लोग ही बताओ, जितने भी सिचुएशंस बनती हैं, कभी एक्स यहाँ है, कभी एक्स यहाँ है, कभी एक्स यहाँ है, कभी एक्स यहाँ है, यही चार सिचुएशन है। हम हर सिचुएशन पे क्वेश्चन कर चुके हैं। किसी को 5 का भी मल्टीप्लाई करना नहीं आ रहा, 5 का भी डिवाइड करना नहीं आ रहा, तो फिर क्या ही हो सकता है, तुम लोग ही बताओ। फिर क्या हम कुछ कर सकते हैं? ना मैं कुछ कर सकता हूँ, ना फिर आप कुछ कर सकते हो। आप भी मज़े में रहोगे, मैं भी मज़े में रहूँ। सर इसे Ratio में करेंगे, ये कोई क्वेश्चन है? पहली बात इस लाइन को पढ़, तो आंख दे रखी है ना, तो आंख से इस लाइन को पढ़ जरा। इसका ना पता नहीं क्या सीन है हर क्लास में, क्योंकि कितनी बारी मैं तुम्हें बोल चुका हूँ कि सबसे पहले क्वेश्चन को समझो कि पूछा क्या गया है। यहाँ पे क्या बोला है कि how much does Pramod earn per month, Pramod per month कितना कमाता है, तो वो Ratio में कमाता है, हैं? इतना तो दिख रहा है कि पूछा क्या जा रहा है क्वेश्चन में। इसे तुम Ratio में कैसे करोगे मुझे ये बता, तू बता दे मुझे Ratio में हम इसे क्या करेंगे इसको Ratio में।
जैसे यहाँ पे पूछा गया है कि आपके पास कितनी पेंसिल है, इसका Ratio में कैसे आंसर देगा बता। यादव का भी आ गया, ठीक है। ऐसे कैसे चलेगा यार, क्योंकि यार तुम लोग अब इस लेवल पे नहीं हो ना, क्योंकि मैंने इतनी क्लासेस तुम लोगों को दे दी इतना अच्छी, क्योंकि मुझे पता है मैंने आपको किस तरीके से पढ़ाया है, ठीक है। मुझे नहीं लगता कि जिस तरीके से मैंने आपको पढ़ाया है तो आप इस तरीके के कुछ भी पूछ लो, मतलब जिनका कि कोई सेंस ही नहीं है, तो वो थोड़ी दिक्कत हो जाएगी ना, थोड़ी दुख तो होगा ना यार। एक तो तुम लोग इतनी मेहनत करो, एक एक चीज़ इतना अच्छे से समझाओ, इतनी बार समझाओ, लास्ट में तुम लोग का ऐसा रिस्पॉन्स रहेगा, थोड़ा दुख तो होगा ना। फिर क्या होगा, ये दुख का एक ख़त्म नहीं होता वे, है ना। वो तो देखा होगा तुम लोगों ने। चलो ठीक है, कुछ लोग आराम से सो रखे हैं, सोए रहो फिर। एक्स की वैल्यू चाहिए, एक्स के साथ जो कुछ भी है उसे हटा दो। 5 मल्टीप्लाई में है, ये इक्वल के दूसरी साइड जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड में चला जाएगा। अब इतना दिमाग तो आपको रखना पड़ेगा कि सर हमने मल्टीप्लाई मत करो, पहले पहले डिवाइड कर लो, आसान हो जाएगा, ठीक है। सिंप्लीफाई करना है, आपको पता है 5 से डिवाइड हो जाएगा क्योंकि लास्ट में 0 है। 5 से कर दूंगा, देखो 5 4 जा 20, कितना बचा, 2 बचा, 25 हुआ, 5 5 जा 25, इसके पीछे 2 0 थी, उन 2 0 लिख लो, हमें मिला 4500 इंटू में 8, 8 से मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करना भी सिखा रखा है, 0 0 है, लास्ट में 0 0 ने आना ही आना है। 8 से 45 का कर दो, 8 5 जा 40 का 0 कैरी 4, 8 4 जा 32, 32 4 कितना होता है, 36 होता है, 36,000 आपका आंसर आ गया। ये प्रमोद की सैलरी है। ये क्या है, ये प्रमोद क्या कर रहा है, प्रमोद अर्न कर रहा है इतना, प्रमोद अर्न्स 36,000। और आप इसका Ratio भी देख सकते हो, ठीक है, कि राहुल की जो कमाई थी वो 22500 थी और इसकी कितनी है, 36,000 है। हमने इसका Ratio बनाना है 22500 अपॉन 36,000। देखो यहाँ से क्या हो जाएगा, 0 0 कैंसिल, 0 0 कैंसिल, हमें क्या मिला 225 अपॉन 360 मिला। ये फिर 5 से रिड्यूस हो रहा है, 5 4 जा 20, 5 5 जा 25, 5 5 5 5 5 5 5 7 जा 35, 5 2 जा 10। फिर ये किससे हो रहा है, अब ये किससे हो रहा है, 3 से हो रहा है, 3 15 जा 45, 3 2 जा 6, 3 4 जा 12, 24। फिर किससे हो रहा है, 3 से हो रहा है, या ये 9 से भी तो हो रहा है डायरेक्ट, ठीक है, 9 से भी तो डायरेक्ट हो रहा है। 9 5 जा 45, 9 8 जा 70। Ratio क्या मिल गया, 5 और 8 मिल गया। ऐसे डिजाइन रहते हैं क्वेश्चन, ठीक है। बताओ जाएगा, आया समझ, ऐसे करना था, क्लियर हो गया ना। अब यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम है किसी को तो पूछ लो, अगर दिक्कत है तो पूछ, माइक ऑन करके पूछ लो अगर आपको दिक्कत लग रही है तो, अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो पूछ। सब क्लियर है तो फिर हम आगे निकल रहे हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख, ऐसे क्वेश्चन होंगे भाई, सही क्वेश्चन होंगे तब जाके कुछ बात बनेगी, तब जाके कुछ बात बनेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो। और रेसिपी, रेसिपी समझते हो ना, खाने बनाने का जो मेथड होता है फिर रेसिपी कहते हैं, ठीक है। रेसिपी रिक्वायर, एक रेसिपी के लिए चाहिए, क्या चाहिए, 1 कप ऑफ मिल्क, 1 कप दूध चाहिए, 1 cup of milk for every, 1 cup of milk for every half cups, for every 2 half cups of flour, आटा, ठीक है। मेक, क्या बनाने के लिए, मेक अ केक। एक तो इस स्टेटमेंट को समझो पहले। पहली बात, जो क्वेश्चन बड़े होते हैं उनको देख के आपको डरना नहीं है, उनको देख के घबराना नहीं है कितना बड़ा कैसे होगा, तो बस समझना कि आपको ट्राई करना है, ठीक है। एक, how many cup, how many cups of flour, how many cups of flour will be, how many cup of flour will be needed, will be needed, how many cup of flour, how many cup of flour will be needed make, be needed make a similar, make a similar cake, similar cake for 4.5, 4.5 cups of 4.5 cup of milk. तो लाइट भी आ गई, ठीक है। चलो करो। तो कैसा चल रहा है, सही चल रहा है नहीं चल रहा है बताओ, समझ आ रही है चीज़ें कि नहीं आ रही है? बाकी भाई प्रैक्टिस का खेल है सारा, ठीक है। जितनी प्रैक्टिस उतनी चीज़ें आपको इजी, उतनी चीज़ें आपको कंफर्टेबल। प्रैक्टिस नहीं करोगे फिर चलते रहो जैसा चल रहा है।
पहले तो क्वेश्चन नोट कर लो, ठीक है, पहले तो क्वेश्चन नोट कर लो। Recipe requires 1 cup of milk for every 2 half cup of flour to make a cake. How many cup of flour will be needed to make a similar cake for 4 half cup of milk? ठीक है, अभी हमने जैसे राहुल और प्रमोद वाला क्वेश्चन करा था, सैलरी उनके इनकम वाला, ठीक है, सेम उसी के जैसा है। कॉपर जिंक वाला करा, सेम उसी के जैसा क्वेश्चन है, ठीक है, उसी के जैसा क्वेश्चन है। बस आपको क्वेश्चन को देख के डरना नहीं, आप बोलोगे सर ये इतना बड़ा क्वेश्चन है, है ना, कि सर ये इतना बड़ा क्वेश्चन है तो हम कैसे करेंगे। क्वेश्चन बहुत ईजी है, सीधे सीधे आपको वैल्यू देखनी है। क्वेश्चन नोट कर लिया सबने, ठीक है। तो आपने क्या करा, आपको बोला है एक रेसिपी के लिए चाहिए 1 कप दूध, ठीक है। अगर हम एक, और हम क्या बना रहे हैं, केक बना रहे हैं, हम केक बना रहे हैं, उसमें 1 कप दूध चाहिए, किसके लिए, 2 हाफ कप ऑफ फ्लोर। अगर हम वहाँ पे 1 कप दूध ले रहे हैं, या अगर हम वहाँ पे 2.5, 2 हाफ का मतलब 2.5 कप, 2 होल 1/2 कप अगर हम वहाँ पे आटा ले रहे हैं तो हमें 1 कप दूध लेना पड़ेगा, ठीक है। फिर बोला how many cup of flour, कि हमें कितना कप फ्लोर लेना है कि हम एक केक बना पाए जिसमें कि हम दूध डाल रहे हैं कितना, 4 होल 1/2 कप। समझे बात को। अगर मैं 1 कप दूध डाल रहा हूँ, 1 कप दूध ले रहा हूँ, तो मुझे 2.5 कप आटा लेना है, ठीक है। आपको बोला अगर मैं 4 हाफ कप दूध ले रहा हूँ तो मुझे कितना आटा लेना है। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। हम क्या करेंगे, इनका प्रोपोर्शन में बना दो। आपको 1 कप मिल्क दे रखा है, आपको क्या दे रखा है, आपको क्या दे रखा है, 1 कप आपको मिल्क दे रखा है। और 1 कप मिल्क बोला है कि जब मैं 1 कप मिल्क लेता हूँ तो मैं वहाँ पे आटा कितना ले रहा हूँ, 2 हाफ में आटा ले रहा हूँ। क्या ले रहा हूँ मैं, 2 होल 1/2 में क्या ले रहा हूँ, आटा ले रहा हूँ। इसका प्रोपोर्शन बना दो, इसका प्रोपोर्शन बना दो, ठीक है, बहुत सिंपल है, प्रोपोर्शन बना दो। सेकंड कंडीशन क्या है कि how many cup of flour, कि मैं कितना कप फ्लोर लूँ। अब इसमें देखो फ्लोर वाला कौन था, फ्लोर पीछे वाला है, तो मैं अब पीछे लिख लूंगा फ्लोर, कि how many cup of flour. हमने माना कि एक्स कप ऑफ फ्लोर हम ले रहे हैं, हम क्या ले रहे हैं, एक्स कप ऑफ फ्लोर हम ले रहे हैं, ठीक है सर। तो हमने क्या करना है, हमने क्या करना है, ध्यान से आप देख लो, यहाँ पे लिखा है make a similar cake for cup of milk, milk कितना है, 4 हाफ है, तो मैं यहाँ लिख लूंगा 4 हाफ। बस इतना आपको समझ में आना चाहिए, क्योंकि मिल्क, ये मिल्क वाला है, आगे देखो Ratio का जो आगे वाला जो नंबर है वो मिल्क के लिए है, तो यहाँ भी Ratio का जो आगे वाला नंबर है वो भी मिल्क के लिए होना चाहिए। जो पीछे वाला है वो किसके लिए है, फ्लोर के लिए है, लिखा है ना 2 हाफ, 2 हाफ फ्लोर, और फिर इसके पीछे जो है वो भी फ्लोर के लिए है। बस इतना हमें करना है। पहले मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ, ठीक है, कि 1 को ऐसे रख दो, अभी इसको सॉल्व करो, 2 2 जा 4, 4 प्लस 1 5/2, ये करना भी सबको आता है, सीख रखा है, ठीक है। फिर क्या है यहाँ पे प्रोपोर्शन, 4 2 जा 8, 8 प्लस 1 9/2, ठीक है। यहाँ पे ये क्या है, एक्स है।
ठीक है। अब इसको देख के डरना मत कि सर यहाँ पे तो फ्रैक्शन में हम कैसे करेंगे, कॉन्सेप्ट आपको सारे बता रखे, थोड़ा आपको दिमाग लगाना है। दिमाग क्या लगाएंगे, इसको देख लो, इसको Ratio में लिख लो। देखो 1 है और जो ये Ratio है, ठीक है, जो ये Ratio है, या तो आप ये भी कर सकते हो कि इस Ratio को आप पॉइंट में बना लो, है ना, I mean जो फ्रैक्शन है उसको डिवाइड कर लो, पॉइंट में आएगा, लास्ट में पॉइंट को फिर फ्रैक्शन में चेंज कर लेना, आंसर वहां से भी आ जाएगा, जैसा भी आपको लगे, ठीक है। तो 1 है, 1 ये Ratio है, Ratio को हम क्या बनाते हैं, डिवाइड बनाते हैं, तो ये मेन डिवाइड है, इसको ध्यान रखना, ये डिवाइड, Ratio का मतलब डिवाइड है, फ्रैक्शन हम कर रहे हैं, और ये 5/2 है, ये क्या है, 5/2 है। फिर यहाँ पे देख लो, ये प्रोपोर्शन का साइन है, ये 9/2 है, 9/2 है, ध्यान से देखो 9/2, और जो Ratio है उसको डिवाइड बना दिया, उसको डिवाइड बना दिया, और ये अपॉन में x, ठीक है। अच्छा यहाँ भी तो अब मैं इक्वल बना लेता हूँ ना, यहाँ भी अब मैं इक्वल बना लेता हूँ। अब मैंने आपको कॉन्सेप्ट सिखा रखा है कि 1 डिवाइडेड बाई 5/2, 1 डिवाइडेड बाई 5/2 है, और ये डिवाइड जो मेन डिवाइड वाइट वाला है, तो मैं इस डिवाइड को मल्टीप्लाई बना ले रहा हूँ, 1 मल्टीप्लाई और 5/2 का उल्टा हो जाएगा 2/5। बात आपको समझ आई, ठीक है। Is equal to में देख लो, is equal to में देख लो, 9/2 डिवाइडेड बाई एक्स है। मेन डिवाइड कौन सा, ध्यान से देखना, ये 9/2, इसको हम डिवाइड तो हम व्हाइट वाले से मैंने आपको शो कर रखा है, तो ये मल्टीप्लाई बना दो और x का उल्टा कर दो, x के अपॉन में कुछ नहीं है तो हम अपॉन में 1 मान लेते हैं, x upon 1 का रेसिप्रोकल क्या होगा, 1 अपॉन एक्स हो जाएगा। सारी बातें मैंने आपको सिखा रखी, 1 अपॉन एक्स हो जाएगा। अब एक बार इसको सॉल्व कर लो, 1 इंटू 2 तो 2 हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 2/5 is equal to 9 into 1 करोगे तो 9 हो गया, एंड 2 इंटू, क्योंकि मल्टीप्लाई तो न्यूमरेटर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर का होता है, आपको पता ही है, 9 1 जा 9 एंड 2 इंटू एक्स कितना हो गया, 2x हो गया। अब हमें यहाँ पे ये इक्वेशन बन गई, हमें यहाँ पे क्या बन गया, ये इक्वेशन बन गई कि 2/5 is equal to 9 upon is equal to 9 upon 2x, ठीक है। मुझे वैल्यू किसकी चाहिए, मुझे वैल्यू किसकी चाहिए, x की मुझे यहाँ पे वैल्यू चाहिए, तो मैं इसको क्या कर दूंगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूंगा। 2x into 2 करोगे, 2x का मल्टीप्लाई 2 के साथ होगा, तो 2x into 2 करोगे कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, ठीक है। 2 2 जा 4 इंटू एक्स हो जाएगा, 2 2 जा 4x हो जाएगा, is equal to यहाँ पे क्या है 9 इंटू 5 हमने कर दिया, ठीक है। 4x is equal to 9 5 जा कितना होता है 45, x is equal to क्या हो जाएगा 45/4। ये आपका आंसर है। लेकिन हमें इस आंसर को क्या करना है, हमने इसको ट्राई करना है कि ये भी मिक्स फ्रैक्शन में, क्योंकि सारे देखो वो भी मिक्स में दे रखा है, ये भी मिक्स में दे रखा है, हमारा आंसर मिक्स में रहेगा। तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, x is equal to, इसके आपको मिक्स फ्रैक्शन बनाने, तो मिक्स फ्रैक्शन हम कैसे बनाते हैं, 4 से डिवाइड कर लो, ठीक है। 4 से हम ऐसे डिवाइड करते हैं ना, 4 से हमने इसको 45 को डिवाइड करा, ये हो जाएगा 4 1 जा 4 हो जाएगा, यहाँ 0, यहाँ से लिया मैंने 5, फिर से 4 1 जा 4, यहाँ पे बचा 1। हम यहाँ पे इसको कैसे कर लेते हैं, हम कर लेते हैं क्या, 11 होल 1/4 ऐसा लिख लेते हैं, 11 होल 1/4 हम उसको कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं लिख लेता हूँ इसको 11 होल 1/4, ये हमारा x की वैल्यू आई। इतने कप चाहिए हमें किसके, इतने कप चाहिए हमें किसके, फ्लोर के, ठीक है। ये हमारा आंसर रहेगा 11 होल 1/4 कप चाहिए। बताओ। अब यहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा चीज़ आपको दे रखी थी, थोड़ा एक्स्ट्रा कैलकुलेशन थी, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। बताओ ऐसे भी आप इसको समझ सकते हो। बाकी हम इसे और शॉर्ट भी कर सकते हैं, बट क्योंकि मैंने आपको कॉन्सेप्ट इसी तरीके से बताया तो मैं आपको बिल्कुल इसको कॉन्सेप्ट से लेके हुए चला था। आप यहाँ पे ये भी कर सकते थे, ठीक है, कि ये Ratio था ना, देखो एक बार रुक जाओ, एक बार इसको मुझे समझाएं तो जो मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ, ये Ratio क्या था, इस वाले को देखो, इस वाले को देखो, इतना 1:5/2 था, तो मैं इसको 1/5/2 कर लिया, ये दिख गया आपको। ऐसे 9/2 अपॉन एक्स इसको मैंने कर लिया, सीधे मैं इसको यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकता था, 1 इंटू एक्स कर सकता था, 9/2 इंटू 5/2 भी मैं इसको कर सकता था, और शॉर्ट हमारा वहाँ पे आंसर हो जाता अगर आपको इतना भी ये सॉल्व नहीं करना था तो। समझ रहे हो मेरी बात को, अगर आपको वो भी सॉल्व नहीं करना था तो। यहाँ पे देखो मैं एक बार आपको समझा ही देता हूँ। यहाँ पे देखो वो क्या था, 1/5/2 था, ठीक है, और is equal to में 9/2 अपॉन एक्स था। हमने क्या कर दिया, 1 इंटू एक्स कर दिया, 1 इंटू एक्स करोगे एक्स हो जाएगा, एंड 9/2 क्रॉस मल्टीप्लाई हम कर रहे हैं ना, ये 5/2 हो जाएगा। एक्स is equal to 9 5 जा 45 एंड 2 2 जा 4, 45/4, सीधे हम यहाँ पहुँच गए। तो ये भी आपको देखना होता है, ये सारी चीज़ें कब होती है सर, जब हम प्रैक्टिस करते हैं, जब हम प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है, तो वहाँ से भी हम इसको डायरेक्ट कर सकते थे, ठीक है। समझा हो गया, यहाँ नोट हो गया, वो भी मैं आपको एक बार समझा देता हूँ, वही मैं आपको एक बार समझा देता हूँ यहाँ पे कि हम इसको ऐसे भी कर सकते थे, हम इसको ऐसे भी कर सकते थे। यहाँ पे शॉर्ट हम जो कर रहे थे, यहाँ तक तो हम आगे थे, यहाँ तक तो हम आगे थे ना, ये वाला यहाँ तक हम आगे थे, ठीक है। तो हमने इसको क्या कर दिया, ये ऐसा था 1/5/2 था is equal to 9/2 upon x था। क्रॉस मल्टीप्लाई मैंने इसको इससे मल्टीप्लाई करा, इसको इससे मल्टीप्लाई करा, ये हो जाएगा 1 into x is equal to 9/2 into 5/2, 1 into x x ही हो गया, 9 5 जब 45 हो गया, 2 2 जब आपका 4 हो गया। यहाँ से आप उसको डिवाइड करोगे वही आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन। इस तरीके से करोगे भाई, इस तरीके से करोगे, ठीक है।
समझ रहे हो? एक क्लास और आएगी इस पे और टाइप के हम क्वेश्चन करेंगे इसमें Ratio Proportion के, उसके बाद फिर आपके टेस्ट वगैरह बढ़िया तरीके से चलते रहेंगे, ठीक है, जो भी सोर्स से आपके टेस्ट आ रहे हैं। और इसके बाद आपको Ratio Proportion के बाद हो सकता है हम कौन सा चैप्टर करें, परसेंटेज वाला चैप्टर करें, ठीक है, उसके लिए भी तैयार रहना है। अब तो बढ़िया बेसिक कैलकुलेशन आपकी एक बार क्लियर हो गई, अब तो आप जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर होती रहेंगी, ठीक है। I hope आपको ये चीज़ अच्छे से क्लियर हो गई होगी। बाकी कोई भी दिक्कत कोई भी परेशानी होगी तो बता देना, ठीक है। मिलते हैं फिर हम लोग कल की क्लास में। You lovely guys may leave now. Wish you all the very best. Be happy, ठीक है। बढ़िया करो, बढ़िया से आप लोग पढ़ते रहो, ओके, ठीक है भाई। हेलो एवरीवन, तो क्या आपका भी सपना है कि मुझे sainik school entrance exam crack करना है, military school entrance exam crack करना है और वहां जाके मुझे अपने अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, या कोई भी आपका गोल है कि मुझे RIMC करना है, JNV CHS जो भी ये स्कूल होते हैं जहाँ की एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू आपको एडमिशन मिलता है, तो उसकी आप प्रिपरेशन कर रहे हो और आप वहाँ जाके अपना पूरा स्टडी करने वाले हो, अपने डेवलपमेंट करने वाले हो, तो untold concept लेकर के आया है आपके लिए विनर बैच, जिसमें कि आपको DAILY CLASSES मिलती हैं, ठीक है, लाइव क्लासेस होती है, उनकी रिकॉर्डिंग भी अवेलेबल होती है, राइट। आप इंस्टेंट अपना डाउट क्लियर कर सकते हो, कॉन्सेप्चुअल क्लासेस होती है, माइक आप वहाँ पे ऑन कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम मिलती है, जो भी हम लोगों ने क्लास में करा है आपको उसकी प्रैक्टिस प्रॉब्लम मिलेगी ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए, राइट। वीकली आपका टेस्ट होगा, मंथली आपका टेस्ट होगा, ठीक है। एनी टाइम डाउट फैसिलिटीज रहेगी, कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है तो 24/7 मैं आपके लिए अवेलेबल रहता हूँ, राइट। किसी भी टाइम आप अपना कोई क्वेश्चन कर रहे हो, कोई टॉपिक पढ़ रहे हो, कुछ डाउट आ गया, आपने तुरंत कॉन्टैक्ट कर लिया, ऑन the spot आपका डाउट क्लियर हो गया, ठीक है। और बहुत मिनिमम अफोर्डेबल फी रहती है ताकि हर कोई अफोर्ड कर सके और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन को कर सके, राइट। एग्जाम तक आपकी क्लासेस कंटिन्यू रहेंगी, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता तब तक आपकी क्लास कंटिन्यू रहेगी और डेली आपकी क्लास हुआ करेगी। मस्त होकर के आप प्रिपरेशन करोगे। अभी आप देखो आपका लेवल क्या है, क्लासेस के बाद देखना आप कितनी सारी चीजें सीखोगे, बहुत तगड़ा आपका फाउंडेशन बन जाएगा, ठीक है। और ऑब्वियस सी बात है उसके बाद आपको जो भी आपका गोल है वो आपको मिल जाएगा, राइट। तो आप कांटेक्ट कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो, नंबर आपको शो हो रहा होगा, ठीक है। और बेहतरीन तरीके से आपको अपने क्लासेस को फॉलो करना है, ठीक है। और आपको बिल्कुल डेडिकेट होकर के जो इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे उनको फॉलो करना है। और जहां भी कोई भी प्रॉब्लम आएगी एनी टाइम डाउट फैसिलिटीज आपके लिए है। बाकी क्लासेस की मेरी गारंटी है, जो मैं आपको करवाऊंगा आपको इजीली चीज़ें समझ आएंगी, आपको एफर्ट नहीं करना है ज़्यादा, एफर्ट हमने लगा लिया है, आपको जो दिया जाएगा उसमें आपको एफर्ट लगाना है, राइट। इधर उधर का कुछ नहीं करना है, फिर परेशान नहीं होना है कि क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, कितना करना है, वो सारा कुछ आपको बताया जाएगा। आपको मस्त होकर के बस फ्लो में अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाना है, ठीक है। और एक अपने आप से प्रॉमिस करना है कि हाँ यार, जो ये मेरी प्रिपरेशन की जर्नी है मैं ऑनेस्टली अपनी मेहनत करूंगा, फिर आपको उसका रिजल्ट भी मिल जाएगा, ठीक है। तो तुरंत आपको कॉन्टैक्ट कर लो और अपना क्लासेस स्टार्ट कर लो, ठीक है। और फिर आपको आपका गोल अचीव होगा। ठीक है, कोई दिक्कत हुई तो बता देना। Wish you all the very best, be happy. फिर हम क्लासेस में अब मिलते हैं। ओके।